तो आज के हमारी इस ऑनलाइन क्लास में मैं बातचीत करने जा रहा हूं आपके साथ एडवांस Excel में प्रोटेक्शन मेथड के बारे में। जी हाँ, प्रोटेक्शन मेथड बहुत ही मजेदार टॉपिक है कि हम कैसे फाइल को लॉक करें, सीट को लॉक करें, सेल को लॉक करें और कैसे उसको हम ऑथराइज करें कि कौन क्या कर सकता है, मल्टीपल पासवर्ड कैसे लगाए, इन सब चीजों के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो अंत तक ध्यान से देखिएगा, कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा। तो मैंने एक सिंपल सा फाइल लिया है आपके साथ सामने करता हूं। तो मेरे सामने एक data आप देख रहे हैं, मुझे इस data पे चाहता हूं कि कोई भी एनीबॉडी चेंज ना कर सके। तो सिंपल सा आप क्या करेंगे, फाइल के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, प्रोटेक्ट शीट पे जाएंगे और यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देंगे। पासवर्ड को कंफर्म करेंगे, ओके, then okay. देखिए ध्यान रखिएगा, एक चीज आपने शायद नोटिस नहीं किया था, जब मैं पासवर्ड कंफर्म कर रहा था तो माइक्रोसॉफ्ट ने कुछ इंपॉर्टेंट बात बताया है। बोला कि if you lost and forget the password it can not be recovered. Checker sheet में Excel फाइल में अगर पासवर्ड डालते हैं तो पासवर्ड रिकवर करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो ध्यान रखिएगा कि पासवर्ड डालते समय ऐसा डालें जो कि आपको याद रहे। पासवर्ड डालने के बाद मैं कहीं भी किसी तरह का चेंज नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं इसके ऊपर कॉपी कर सकता हूं, कॉपी कर सकता हूं। मैं चाहता हूं कॉपी भी कोई ना कर सके, तो क्या करेंगे, हम इसको अनप्रोटेक्ट करते हैं और हम बात करते हैं कि जब हम पासवर्ड डालते हैं तो क्या होता है। क्योंकि सिंपल सी बात समझ जाइए, कॉपी को रिमूव नहीं किया जा सकता है। कंट्रोल सी का ऑप्शन तो वर्क करेगा ही करेगा, लेकिन कंट्रोल सी करने के लिए जरूरत क्या पड़ती है, सिलेक्शन। बगैर सिलेक्शन की तो जरूरत नहीं होगी ना। जैसे कि कार को ब्रेक मारने के लिए ब्रेक है, लेकिन जब ब्रेक फेल हो तो गियर गियर लगा के आप बंद भी कर सकते हो तो आपका बंद हो जाएगा। क्या गियर लगा के इंजन ऑफ कर दें तो आपका गाड़ी रुक जाएगी ना सर। सेम उसी तरीके से यहां हम दूसरा ऑप्शन अप्लाई करते हैं। ये बोल रहा है कि allow use your office worksheet. ये जितने भी चेकबॉक्स आपको दिख रहे हैं, आफ्टर the protection हम इस पे वर्क कर सकते हैं कि प्रोटेक्ट करने के बाद भी ये सारे फीचर्स एप्लीकेबल है।
तो इसमें क्या है, सिलेक्ट लॉक सेल है, सिलेक्ट अनलॉक सेल पहले से होता है। तो पहले जान लीजिए कि अलाउ होता क्या है। जैसे मैंने फॉर्मेट अप्लाई करके ओके कर दिया तो अब मैं चेंजमेंट तो नहीं कर सकता, बट इसके ऊपर फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकता हूँ, क्योंकि फॉर्मेटिंग हमने अलाउ कर दिया है। उसी तरीके से जब आप देखेंगे तो प्रोटेक्शन में तो डिफॉल्ट अलाउ होता है हमारा select lock cell and select unlock cell. इसको अनचेक कर दीजिए। इसको जब अनचेक कर देंगे दोनों को तो यहाँ पे सिलेक्शन करने की जो अलाउ है वो अलाउ चल जाता है। अब लॉक सेल क्या होता है, अनलॉक सेल क्या होता है, हम बाद में बात करेंगे, बट यहाँ हम इसके बाद सिंपल समझ में आ रहा है कि सिलेक्शन, then okay पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद मैं कहीं भी क्लिक नहीं कर सकता, सिलेक्ट नहीं कर सकता। जब कहीं भी सिलेक्ट ना कर सकते तो कॉपी करने से क्या फायदा है, एक सिंगल ब्लैंक से सिलेक्ट हो रहा है। तो इस फीचर से हम अपने कॉपी को रिमूव कर देते हैं। तो आया समझ में लकीकांत जी या ना वैसा जी, कोई डाउट इसमें?
Yes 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 sir.
अब हम बात करते हैं लॉक और अनलॉक के बारे में। हम एक नया शीट लेते हैं, एक पर्टिकुलर एरिया को मुझे प्रोटेक्शन से बाहर रखना है। मैं चाहता हूं कि मैं कहीं भी किसी तरह का चेंजिंग ना कर सकूं, बस इससे चेंजिंग कर सकूं। तो अभी अभी आपने देखा कि मैंने बताया था कि इसमें एक चीज और भी है कि protect worksheet and content of lock cell. जो पासवर्ड अप्लाई होता है वो सिर्फ आपका इस पे होता है, आपका जो वही है कि मतलब कि जो प्रोटेक्ट होता है वो लॉक सेल पे ही होता है। अब लॉक सेल अनलॉक सेल क्या होता है, किसी भी सेल के ऊपर राइट क्लिक करके आप फॉर्मेट सेल में जाते हैं तो यहाँ आपको दिखता है। यहाँ पे देखिए जनरल है, सॉरी यहाँ प्रोटेक्शन में दिखता है। प्रोटेक्शन में आते हैं, यहाँ आपको दिखेगा लॉक सेल अनलॉक सेल, जिसमें जिसमें लॉक क्लिक है वो लॉक हो गया, जिसमें क्लिक नहीं है वो अनलॉक है। मतलब कि इसका मतलब कि प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है, मतलब लॉक है मतलब कि प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है। पासवर्ड डालने के बाद ये प्रोटेक्ट की कैटेगरी में आ जाएगा। अनचेक कर देंगे तो ये अनप्रोटेक्ट की कैटेगरी में आ जाएगी, इस पे प्रोटेक्शन अप्लाई ना होगा। तो मैंने क्या किया कि इस येलो वाला एरिया जो था उस एरिया को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल पे गए और प्रोटेक्शन में हमने यहाँ से लॉक को अनचेक कर दिया, then okay किया। फिर राइट क्लिक करके हम आते हैं यहाँ प्रोटेक्ट शीट पे और यहाँ पे पासवर्ड डाल के कंफर्म कर देते हैं पासवर्ड को। अब मैं यहाँ कहीं टाइप नहीं कर सकता, बट यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ। कोई डाउट सर आप लोगों को?
No.
हेलो लकीकांत जी, कोई डाउट आपको?
सर हेलो।
डाउट है आपको?
हाँ सर, ये समझ में नहीं आया सर, क्या कर रहे हैं?
सिंपल सी बात को समझिए, सिंपल सी बात को समझिए कि हमें एक पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्शन से बाहर रखा, हमें कलर कर दिया मतलब कि मैंने आइडेंटिफाई कर दिया कि इतना एरिया प्रोटेक्शन से बाहर है ना, कलर करना कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। तो कैसे करें?
हम्म।
जब हम पासवर्ड डालते हैं तो पासवर्ड बोलता है कि protect worksheet content of lock cell, तो प्रोटेक्शन जो है सिर्फ लॉक सेल पे अप्लाई होता है, ओके।
हम्म। हम्म।
तो लॉक सेल क्या होता है? किसी भी सेल के ऊपर फॉर्मेट सेल पे जाते हैं, प्रोटेक्शन पे आते हैं, तो यहाँ लॉक पे क्लिक है, जिस पे लॉक पे क्लिक है it means वो लॉक्ड है, मतलब कि प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है। लॉक का मतलब नहीं कि इससे काम नहीं होगा, नहीं नहीं, ये प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है, प्रोटेक्शन की कास्टिंग में आता है।
हम्म। हम्म।
अनलॉक कर देंगे तो प्रोटेक्शन के कास्टिंग से बाहर हो जाएगा, इससे प्रोटेक्ट एप्लीकेबल ना होगा जब मैं राइट क्लिक करके पासवर्ड डालूंगा तो।
हम्म।
तो सेम चीज हम यहाँ इस येलो एरिया को लेते हैं और हम फॉर्मेट सेल में इसको अनलॉक कर देते हैं। अनलॉक करने से क्या हुआ, प्रोटेक्शन को अब सपोर्ट नहीं करेगा, मतलब कि पूरा सीट हमारा, पूरा सीट की जो प्रॉपर्टीज है सेल प्रॉपर्टीज लॉक्ड है, बट इसकी सेल प्रॉपर्टीज अनलॉक्ड है।
हम्म।
फिर जब इसे पासवर्ड डालूंगा तो सिंपल सी बात है, सिंपल बोलता है कि मैं सिर्फ लॉक पे ही काम करता हूं, मतलब कि येलो एरिया पे वो काम नहीं करेगा।
अच्छा।
यहाँ पे काम कर रहा है बट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे हम data टाइप कर पा रहे हैं।
हम्म।
समझ में आया?
हाँ।
अब इसी को उल्टा करें, हम हम चाहते हैं कि सिर्फ ये एरिया हमारा लॉक्ड हो, बाकी एरिया हमारा अनलॉक्ड हो, तो हम पूरी सीट को सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि हम इस बात को जानते हैं कि डिफॉल्ट हर एक सेल का प्रॉपर्टी लॉक्ड होता है। तो हमने वन एंड ए के ऊपर ए पे क्लिक किया, पूरे के पूरे एंटायर शीट को सिलेक्ट कर लिया। अब राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल पे गए, प्रोटेक्शन पे इसको अनलॉक कर दिया। अभी हमारा ये रेड एरिया भी अनलॉक्ड है, पासवर्ड डालने पे रेड एरिया पे भी काम कर पाएंगे, लेकिन मुझे इस पे काम नहीं करना है, तो अगेन हम इसको सिलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट सेल पे जाएंगे और इस पे लॉक को अप्लाई कर देंगे।
हम्म।
अब क्या हुआ कि मैं यहाँ कोई भी काम नहीं आ, मैं कर पाऊंगा, बट यहाँ काम नहीं कर पाऊंगा, लेकिन कब, जब मैं इसमें पासवर्ड डालूंगा। कर पा रहा हूं बट यहाँ नहीं कर पा रहा। अब क्वेश्चन आता है कि इसका बेनिफिट क्या है, इसका बेनिफिट क्या है। तो चलिए इसकी बेनिफिट के बारे में हम सुन, समझते सुनते हैं इसका बेनिफिट क्या है।
ठीक है, एक छोटा सा data बनाता हूँ। नेम मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ उसका, नेम, क्वांटिटी, एम आर पी, यहाँ पे अमाउंट, जी यहाँ पे जी एस टी, टैक्स, यहाँ पे कमीशन, टोटल, और यहाँ पे डेट एंड टाइम, और भी चीजें भी जोन वगैरह हम दे सकते हैं। अभी क्या है कि जो एम आर पी क्वांटिटी अमाउंट है वो क्वांटिटी एंड एम आर पी का मल्टीप्लिकेशन है। जी एस टी इसका अट्ठारह परसेंट है, कमीशन जो है इसका टू परसेंट है, और टोटल इन सबों का टोटल है। और फिर इसको मैंने सेलेक्ट करके कॉपी किया और नीचे की तरफ पेस्ट कर दिया। अब मुझे इस पे data एंट्री करना होता है तो मैं यहाँ पे पूजा लिखता हूँ, क्वांटिटी में पच्चीस किया, एम आर पी में ये डाल दिया। तो जैसे मैं टैब प्रेस करता हूँ तो ऑटोमेटिकली आप देख रहे हैं सर ये फिल हो जाता है। फिर मुझे यहाँ पे डेट, टाइम एंड जोन देना पड़ता है। तो मुझे हर एंट्री में, जैसे चार है, हो सकते है कि पंद्रह बीस हो, हर एंट्री में मुझे इस पे इसको स्किप करना पड़ता है। मतलब चार सेकेंड हमारा वेस्ट होता है, हर बार मेरा चार सेकेंड वेस्ट होता है। मैं चाहता हूँ कि जब मैं यहाँ से एरो की प्रेस करूँ या टैब प्रेस करूँ तो डायरेक्ट जंप करके यहाँ पे आए, मतलब कि मैं वो सेल सिलेक्ट ही नहीं करना चाहता हूँ, सिलेक्ट उस सेल पे कर्सर को ले जाना ही नहीं चाहता हूँ जिस सेल में हमारा फॉर्मूला लगा है। क्या करेंगे हम, इसी मेथड का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले पूरे शीट को सिलेक्ट करेंगे, फॉर्मेट सेल पे जाएंगे, अनलॉक कर देंगे। फिर उस पर्टिकुलर कॉलम पे आएंगे, राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट सेल पे वापस लॉक कर देंगे। मतलब कि इन डी ई एफ जी ये चार कॉलम को छोड़ के सारा शीट अनलॉक्ड है। और पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालते समय यहाँ पे सिलेक्शन की जो अथॉरिटी लॉक सेल की अनचेक कर दिया। हमने बोला कि लॉक सेल नहीं करना है, मतलब कि डी ई एफ जी को सिलेक्ट नहीं करना है। Then okay. अब यहाँ पे मैं टाइप करता हूं इन the, अब जैसे टैब मारूंगा कर्सर डायरेक्ट एच कॉलम पे जाएगा। देखिए, मतलब कि हम इस चारों के ऊपर सिलेक्ट ही नहीं कर पाएंगे।
ठीक है सर।
हम्म।
अगर मैं इसको अलग तरीके से समझाऊं, जैसे मान लीजिए कि आप एक फॉर्म बना रहे हैं जिसपे नेम हो गए, यहाँ है, यहाँ पे सिटी है, और अगले सेल में मान लीजिए आपको अमाउंट है, और एक चार डिफरेंट डिफरेंट सेल है जिसे आपको टाइप करना होता है। मैं चाहता हूँ जब मैं यहाँ पे टाइप करके एंटर प्रेस करूँ तो कर्सर नीचे ना आके डायरेक्ट सिटी में जाए, और इस पे प्रेस करूँ तो नीचे ना आके डायरेक्ट अमाउंट में जाए। तो हम तीनों को कंट्रोल सेलेक्ट प्रेस करके हम सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर फॉर्मेट सेल पे आते हैं और इसको लॉक इसको अनलॉक कर देते हैं। तो तीन सेल के अलावा बाकी पूरी शीट लॉक है, एक तीन सेल ही अनलॉक्ड है। फिर पासवर्ड डालते समय प्रोटेक्ट शीट में इस अनलॉक्ड को अनचेक कर देते हैं। अब यहाँ पे मैंने कोई भी नाम लिखा, एंटर मारते कर्सर यहाँ पे आ गया, आ गया सर,
हम्म।
क्लियर है? कोई डाउट सर आप लोगों को?
हाँ sir.
No sir.
हम बात करते हैं कि एक ही एरिया, एक ही सीट में दो अलग अलग पासवर्ड लगाना। मतलब एक सीट है हमारे, इससे हमारे दो पर्सन काम करते हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी, राइट। मैं चाहता हूं मिस्टर ए जो है मिस्टर बी का data छेड़छाड़ ना कर सके और मिस्टर बी जो है मिस्टर ए के data को छेड़छाड़ ना कर सके, ठीक है। तो हम इस तो इसको सेलेक्ट करेंगे और जाएंगे रिव्यू टैब में। रिव्यू टैब में हमारे पास ऑप्शन है अलाउ एडिट रेंज, न्यू पे क्लिक किया और यहाँ पे पासवर्ड देता दे देता हूँ, वन कोई एक पासवर्ड दे दिया, यहाँ पे भी पासवर्ड को कंफर्म किया, then okay किया। फिर न्यू पे क्लिक करते हैं और रेंज टू है, नाम भी चेंज कर सकते हैं, चेंज करना चाहे तो आप। यहाँ बिफोर सेल चेंज पे आते हैं और बी वाले का एरिया सेलेक्ट कर लेते हैं और बी वाले को हम डिफरेंट पासवर्ड देते हैं, पासवर्ड कंफर्म करते हैं। अब दो इसको अप्लाई करते हैं। अभी हम टाइप कर पा रहे हैं क्योंकि ये अप्लीकेबल तभी होगा जब मैं इसके ऊपर प्रोटेक्ट शीट में पासवर्ड डालूंगा। अब क्या है कि मैं कहीं और टाइप नहीं कर सकता, बस जैसे मिस्टर ए में टाइप करने जाऊंगा मुझसे पूछेगा पासवर्ड। मैं यहाँ पे पासवर्ड दे दिया एंड ओके कर दिया। अब मैं इसमें कहीं भी टाइप कर सकता हूँ। कब तक? जब तक इस फाइल को, इस बुक वन को मैं रीओपन नहीं कर लेता। जैसे मैं इसको रीओपन करूंगा ये वापस जो है प्रोटेक्ट हो जाएगा। लेकिन मिस्टर ए जैसे मिस्टर बी के छेड़खानी छेड़खानी करेंगे तो यहाँ मिस्टर बी का पासवर्ड मिलेगा। मिस्टर बी का पासवर्ड जब तक वो नहीं डालेंगे तब तक इसको किसी तरह की टाइपिंग नहीं करने देगा। ऐसे दो तीन चार पांच एक एरिया में पासवर्ड, कई सारे पासवर्ड यूज कर सकते हैं, मतलब कि अगर बहुत सारे लोग एक फाइल पे काम करते हैं तो। आया समझ में सर?
हम्म।
हेलो,
हाँ sir.
Yes sir. Yes.
Doubt इसमें
नहीं Sir.
No sir.
Doubt नहीं है ना सर?
नहीं सर।
चलिए आगे बढ़े।
हाँ।
अब बात करते हैं कि हम पूरी की पूरी शीट को लॉक करना चाहते हैं, कोई भी पर्सन मेरी शीट को डिलीट ना कर दे। अभी देखिए, अभी तो मैं क्या करूँ, इजी शीट पर राइट क्लिक किया और डिलीट मार दिया, क्या या राइट क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे डिलीट कर दे रहा हूँ, डिलीट हो गया। तो इसी में रिव्यू में यहाँ पे दिखता है आपको प्रोटेक्ट वर्कबुक, इस पे पासवर्ड डाल के ओके कर देते हैं तो पूरी स्ट्रक्चर को लॉक कर देता है, पूरी स्ट्रक्चर को लॉक कर देता है।
हम्म।
अब अब मैं कुछ भी नहीं कर सकता क्योंकि पूरी की पूरी स्ट्रक्चर को इसने लॉक कर दिया हुआ है, राइट सर। लेकिन पास अभी भी फाइल ओपन हो सकती है। मैं चाहता हूं कि कोई मेरा फाइल बगैर पासवर्ड का ओपन ही नहीं कर सके। तो अगर फाइल बिल्कुल नई है, अभी तक उसको आपने सेव नहीं किया है, नाम नहीं दिया सेव करके, तो आप सेव करते समय, जो सेव करते समय सेव एज हो जाता है ना, सेव या सेव एज करते समय टूल्स में जनरल ऑप्शन पे जाएं, यहाँ password to open and password to modify, दो अलग अलग पासवर्ड आ सकते हैं। जैसे पासवर्ड टू ओपन किसी को दे दिया तो जिस फाइल को देख सकता है, उस, उसमें कोई भी चेंज करेगा तो वो चेंज सेव नहीं होगा, क्योंकि वो फाइल रीड ओनली मोड में ओपन होगा जब तक कि उसको आप एडिट मोड का, मॉडिफाई का पासवर्ड ना देते हैं। लेकिन इसके लिए आपको फाइल को सेव एज करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरा फाइल बगैर सेव एज किए हुए ओपन हो जाए तो क्या करें, Excel ऑप्शन इसमें फाइल मेनू बार में इन्फो के अंदर में ये आपका आता है आपका प्रोटेक्ट वर्कबुक, इसी में आता है encrypt with password, encrypt with password, इसमें जाके पासवर्ड डाल दीजिए। ये पासवर्ड डलेगा ओपन का, फाइल ओपन करने का पासवर्ड डलेगा, और भी बिना सेव एज किए हुए। समझ में आया आप लोगों को? कोई डाउट इसमें?
नहीं सर।
No.
तो प्रोटेक्शन मेथड की क्लास में आपने पढ़ा कि एक सीट को कैसे हम प्रोटेक्ट करेंगे, एक सीट को कैसे हम कॉपी डिसेबल करेंगे, मतलब कि सिलेक्शन को डिसेबल करेंगे। फिर हमने बताया आपको कैसे एक पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्शन से बाहर रखेंगे या एक पर्टिकुलर एरिया ही प्रोटेक्शन में रहेगा, बाकी एरिया प्रोटेक्शन से बाहर रहेगा। किस तरीके से इसका यूज हम अपने टाइपिंग करते समय फाइल पे ले जाऊं ना करूं। और अगला आपने सीखा कि कैसे एक ही फाइल पे more than two more than one password apply कर सके एक ही सीट के ऊपर। दूसरा, अब कैसे हम अपना इसको क्या बोलते हैं, अपना फॉर्मूले को डिसेबल करें। जैसे यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, मैं चाहता हूँ कोई फॉर्मूला ना देख सके, मैं चाहता हूँ कर्सर जाए बट कोई भी पर्सन इसकी फॉर्मूला को ना देख सके। तो सिंपल सा है, इसको सिलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट सेल में जाइए और इसको हिडन कर दीजिए। Then protect password डालिए एंड ओके। अब देखिए कर्सर यहाँ जाया, दिख रहा है यहाँ पे कुछ दिख रहा है सर? नहीं दिख रहा है। जैसे यहाँ पे आते हैं ट्वेंटी फाइव, यहाँ देखिएगा सर ट्वेंटी फाइव आ रहा है, अंदर आ रहा है, ट्वेंटी आपका सिक्सटी फाइव ट्वेंटी फाइव आया, अमाउंट में देखिए कुछ नहीं दिख रहा है। तो ये हमारा फॉर्मूला हाइड करने का ऑप्शन था। सखीकांत जी समझ में आ गया आपको? अहमद जी समझ में आया आपको?
हाँ सर समझ।
Yes sir, yes.
तो इसकी प्रैक्टिस कीजिए। आज थोड़ी सी छोटी क्लास था क्योंकि टॉपिक हमारा छोटा था। कल की क्लास में हम बात करेंगे सॉर्टिंग एंड फिल्टर के बारे में।
अच्छा।
आप लोगों के पास कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं।